नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज मैं बताने वाला हूं आपको कि Rhea Chakraborty Bigg Boss में जा कर के sushant singh के ऊपर जितने भी राज हैं वो सब खोलने वाली है। बिग बॉस 14 जिसका टीआरपी काफ़ी नीचे गिरता जा रहा है, इस वजह से बिग बॉस के जो कह सकते हैं कि संयोजक है उन्होंने ये फैसला लिया है कि Rhea Chakraborty को बहुत ही जल्द बिग बॉस 14 में एंट्री कराई जाए, क्योंकि बिग बॉस का जो टीआरपी है वो पूरी तरह से डाउन हो चुका है, एकदम नीचे आ चुका है। और अभी टीआरपी का एक ही रास्ता है कि कुछ ऐसे लोगों के लाया जाए जिनका मतलब वास्तविक जीवन काफ़ी मतलब कह सकते हैं कि परेशानियों से रहा है, काफ़ी मीडिया से जुड़ा हुआ रहा है। तो इसमें एक ही नाम सामने आता है, Rhea Chakraborty. Rhea Chakraborty के लगभग 3-4 महीने पूरे तरह से कंट्रोवर्सी में बीतती हुई है और अभी भी है। भले ही वो अभी एनसीबी के ड्रग्स मामले में वो बेल, बेल लेकर के अभी बाहर में है, लेकिन उनका जांच अभी भी चल रहा है, सीबीआई कर रहा है। तो बिग बॉस ने सोचा है कि क्यों ना Rhea Chakraborty को बिग बॉस 14 में एंट्री कराया जाए और टीआरपी के मामले में मतलब ताबड़तोड़ टीआरपी लिया जा-, लिया जाए। तो दोस्तों बड़ी न्यूज़ सबसे बड़ी पहल यही है अभी कि Rhea Chakraborty को अगर बिग बॉस में एंट्री मिलेगी तो सबसे पहले उनसे कंटेस्टेंट लोग क्या पूछेंगे, ये बड़ी बात होती है। क्योंकि बिग बॉस में जब आप जाते हो या कोई भी जाता है कंटेस्टेंट, तो उनके पिछले जीवन के साथ साथ आने वाले जीवन के ऊपर पूरी तरह से डिस्कस किया जाता है। और कुछ ऐसे लोग भी होते हैं बिग बॉस में जो कि उनके पिछले जीवन को मतलब तिल का तार बना करके वहाँ पे दिखाया जाता है। और, अ, और ऐसा भी होता है कि वो और दिखावटे की बहुत चीज़ें वो बिग बॉस में होती रहती है, लेकिन वास्तविक जीवन में इसका कोई संबंध नहीं होता है बिग बॉस के बाहर। बस टीआरपी बढ़ाने के लिए ये सब हथकंडे अपनाए जाते हैं। तो अगर Rhea Chakraborty आती है बिग बॉस में, अगर सोच लीजिए Rhea Chakraborty अगर बिग बॉस में एंट्री किए तो सबसे पहले क्या पूछेंगे लोग, क्या कहेंगे लोग और किस तरह से मतलब, न, Rhea Chakraborty का व्यवहार रहेगा बिग बॉस में, ये बड़ी दिलचस्प बातें होगी। और तब भी एक बिग बॉस लगता है कि अभी कोई नहीं देखता, लगभग नहीं देखते हैं, लेकिन जब बिग बॉस स्टार्ट होगा और जब, जब बिग बॉस में एंट्री होगा Rhea Chakraborty का, तब ये काफ़ी ज़्यादा टीआरपी कमाएंगी। तो इसके लिए बिग बॉस ने सोचा है कि Rhea Chakraborty को एंट्री कराया जाए। हालांकि इसका मतलब हमारा चैनल कोई पुष्टि नहीं करता है कि ये बात सही है, लेकिन आस लगाए जा रहे हैं, कयास लगाए जा रहे हैं कि Rhea Chakraborty की एंट्री हो सकती है इन फ्यूचर। तो देखते हैं क्या होता है, जो भी होगा पूरी जानकारी आपको मेरे वीडियो के माध्यम से मिलती रहेगी। इसके लिए आपको करना होगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब, बेल की घंटी जरूर बजाना पड़ेगा ताकि आने वाला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।